पार्ट में आपने पढ़ा नागराज ओरिजिनेशन के बारे में कि नागमणि इसका बोली लगवाता है नागराज का। उसको ख़रीदने के लिए कई जगह से नामचीन माफिया आते हैं और अंततोगत्वा एक आदमी जो है कि वह नागराज की बोली दे करके नागराज को ख़रीद लेता है। अब इसके बाद की स्टोरी मैं आपको बताता हूँ वॉइस मोड में। वीडियो अगर पसंद आएगा तो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कीजिएगा। ये नागराज को लेकर के एक जगह उतरता है और वहाँ से हेलीकॉप्टर में बैठा करके किसी जंगल में ले जाता है। अब आइए देखिए वॉइस मोड में क्या है इसकी स्टोरी। इसके बावजूद भी हम पूरी तरह सफल नहीं हो पाते। उसकी वजह असल में ये लोग छोटी छोटी जातियों के गुटों में विभाजित हैं और इन लोगों को अपने अपने धर्म गुरु जी ने खरीदना मुश्किल हो जाता है। हम लोगों ने मिशनरियों द्वारा भी काम किया, धर्म परिवर्तन द्वारा इन्हें एक नए संप्रदाय में ढालना चाहा, परंतु इसमें भी अधिक सफलता नहीं मिली। इनको धर्म गुरु चीख पुकार मचाकर सरकार को चौकन्ना कर देते हैं और अगर इसकी जातियों से कोई अपनी झगड़ा फैलाते हैं तो एक शक्तिशाली हस्ती हस्तक्षेप करके इनका झगड़ा सुलझा देती है। शक्तिशाली हस्ती वो कौन है? बताया जाता है कि वह आसाम के जंगलों में कहीं रहता है, परंतु उसका निवास स्थान किसी को मालूम नहीं है। यहाँ के निवासी उसे महात्मा गोरखनाथ के नाम से पुकारते हैं। वह एक सफ़ेद बालों वाला लंबा तगड़ा इंसान है, लेकिन कहते हैं कि उसकी उम्र 200 साल की है। बहुत ही विचित्र और रहस्यमय इंसान है, कभी भी कहीं भी प्रकट हो जाता है। कोई भी धर्मगुरु उसकी आज्ञा का उल्लंघन नहीं कर सकता, हर आदमी उससे खौफ खाता है। तुम लोगों ने उसकी हत्या की कोशिश नहीं की? कई बार, लेकिन हर बार नाकाम रहा। ऐसा कहा जाता है कि वह कोई बहुत बड़ा जादूगर है। उसकी कोई भी स्थानीय व्यक्ति उसकी हत्या की योजना में हमसे सहयोग नहीं करता। तो तुम लोग मेरे हाथों उस स्वर्ग धाम पहुंचाना चाहते हो उसे? तभी कैंप आ गया, बाकी बातें पूरी योजना के साथ होंगी। सब ठीक है राका? बस एक छोटी सी घटना को छोड़कर सब ठीक है बॉस। कैसी घटना? दोस्त कैदी भाग निकले थे, मेरे शिकारी कुत्ते उनके बोटियाँ ले आए। राका कैंप इंचार्ज है और राका यह हमारे मेहमान नागराज। स्वागतम। कैंप के कंट्रोल हाउस में सबसे पहले तुम भूभाग के चित्रों को ध्यानपूर्वक देख लो। यह टोंक नदी है जो ब्रह्मपुत्र जा मिल, मिलती है। नदी के किनारे यह स्थल देखो जो लाल बिंदु में दिखाया गया है। यह एक बहुत ही पौराणिक मंदिर है। इसके चारों तरफ एक बस्ती आबाद है। इसके अलावा कई पहाड़ियों में कई कबीले भी हैं। इस मंदिर को लेकर दो समुदाय के लोगों में काफ़ी पुराना झगड़ा चला आ रहा है। बाद में एक संप्रदाय को इस पर एक छत्र अधिकार हो गया, क्योंकि ये लोग दूसरे संप्रदाय से हर सूरत में मजबूत थे, धन से भी और ताकत से भी। दूसरे संप्रदाय वाले भी झगड़ा ख़त्म करके इनमें आ मिले और फिर यह लगभग विवाद समाप्त हो गया। अगर इस मंदिर के भीतर रखी मूर्ति गायब कर दी जाए तो हमारा काम हल हो जाएगा। वह किस तरह?
हम यह अफवाह फैला देंगे कि मूर्ति दूसरे संप्रदाय के लोगों ने चुरा ली है। दंगा भड़क जाएगा और जब तक मूर्ति मंदिर में वापस नहीं लौटेगी, दंगा शांत नहीं होगा। तो फिर तुमने अब तक यह काम क्यों नहीं किया? यह काम इतना आसान होता तो कभी का हो गया होता। वह मूर्ति करोड़ों की है और उसकी रक्षा मंदिर में रहने वाले सैकड़ों नाग करते हैं। नाग? सांप वैसे तो किसी को कुछ नहीं कहते, परंतु कोई भी व्यक्ति जब मंदिर में बुरे इरादे से जाएगा तो नाग उसे डस लेंगे। हमारे पांच आदमी इसी चक्कर में मारे गए। ओह, ये तो कोई तिलिस्मी मसला है। और तुम इस तिलिस्म को तोड़ सकते हो क्या? हाँ, मैं बेशक तोड़ सकता हूँ। इसके अलावा सुरक्षा का कोई और प्रबंध है वहाँ? वहाँ यदि मंदिर की चोरी का तुरंत पता चल गया तो आसपास के कबीलों तक में जलजला आ जाएगा। सैकड़ों लोग शिकारी कुत्तों की तरह तुम्हारे पीछे लग जाएंगे। जैसे ही तुम मूर्ति चुरा कर भागोगे, हम सांप्रदायिक दंगा भड़का देंगे। मूर्ति प्राप्त करते ही तुम्हें बेले संप्रदाय के सरदार को सूचित करना होगा। क्या ऐसी सूरत में गोरखनाथ कुछ रोकथाम नहीं करेगा? उसके लिए गोरखनाथ को कबीले वालों को विश्वास दिलाना होगा कि मूर्ति वापस आ जाएगी और मूर्ति वह ला नहीं पाएगा। इस तरह उस पर दोनों संप्रदाय का विश्वास उठ जाएगा और फिर उसका खेल खत्म। तो फिर समझ लो उसका खेल खत्म हो गया। नागराज ने मिशन पर रवाना होने की पूरी तैयारी कर ली। क्या तुम किसी को साथ ले जाना चाहोगे? नहीं, बस राका मुझे जंगल की सीमा तक छोड़ देगा। करोड़ों की मूर्ति अगर मुझे मिल जाए तो। ड्राइवर नागराज को सोचते सोचते जीप चलाते चलाते यह सोचने लगा। देश की ऐस की ऐसी ज़िंदगी जीने का एक सुनहरी मौका होगा। जब नागराज मूर्ति लेकर लौटेगा तब नागराज का भी खेल खत्म कर दूंगा। बस रखा मुझे यहीं उतार दो। इस पुल पर हम तुम्हारा इंतजार करेंगे नागराज। अवश्य मैं शीघ्र ही लौट आऊँगा और इसी पुल पर तुम्हारी कब्र भी बनेगी। नागराज जंगल के रास्ते आगे बढ़ गया। ओह, शेर की दहाड़, वाह क्या युद्ध है। एक शेर एक जंगली भैंसे से लड़ रहा है। और ये क्या, एक के बजाय दो दो जंगली भैंसे? ये तो जंगल के राजा के साथ नाइंसाफ़ी है। मल्ल युद्ध में एक का मुकाबला दो से नहीं होता। तुम में से एक को मेरे साथ लड़ना होगा। और फिर धड़ाक, अब बोल, तेरे साथ क्या सलूक किया जाए? बस मैं तेरी गर्दन की एक हड्डी तोड़ देता हूँ और फिर तेरा खेल खत्म। तड़ाक। उधर शेर भी अपने दुश्मन को मार चुका था। हम दोनों अलग अलग क्षेत्र के राजा हैं।
दोस्त, अभी मैं जल्दी हूँ, वरना मैं तुम्हारे साथ ज़रूर बातें करता। मैं जानता हूँ तुम शुक्रिया अदा करना चाहते हो। नागराज उसी बस्ती के पास पहुँच गया। बस इस नदी को पार करना है, उसके बाद मैं उस बस्ती में पहुँच जाऊँगा। बड़ा ठंडा पानी है। मुझे आधी रात के समय मंदिर में दाखिल होना है, तब तक मैं यहाँ विश्राम कर लूँ। आधी रात के समय हर कोई गहरी निद्रा में विचरण कर रहा है। नागराज को देखते ही कुत्ते धूम दबाकर भाग जाते थे। भाग जाओ, मैं नागों का राजा हूँ। बस्ती में इंसानों का पहरा भी है, इसे गुजर जाने दो, जागते रहो। मंदिर के पार्श्व भाग में बड़ा खतरनाक पहाड़ी पर खड़ी है इसकी पिछली दीवार। नागराज खुरदरी दीवार पर आसानी से चढ़ गया और फिर शीघ्र ही नागराज रस्सी नाग रस्सी का प्रयोग करता है दीवार के ऊपर चढ़ के। अब चलूँ मंदिर के नीचे अंदरूनी प्रांगण में। नीचे पहुंचने पर बाहर के कपाट बंद है और मैं नीचे अंदर आ गया हूँ। अब यह भी दरवाज़ा। नागानंद नागराज के दाएं हाथ। नागानंद, तुम जाकर पता लगाओ कि इसे अंदर से कैसे खोला जाता है। ओह, दरवाज़ा खुल रहा है और मेरे शागिर्द ने अपना कमाल दिखा दिया। बड़ा अलौकिक प्रकाश है यह। तभी हिस फुस हिस फुस। अरे नातानो, मुझ पर जहर उगल रहे हो, थोड़ो अभी छकाता हूँ मजा। नागराज के शरीर पर डसने वाला सांप पानी बनकर पिघल जाता था। देख लो नागराज के जहर उगलने पर का नागराज पर जहर उगलने का अंजाम। बचे हुए नाग नागराज की जहरीली फुकारों से धराशायी हो गया और फिर नागराज मूर्ति की तरफ लपका। लेकिन तभी फुस फुस। यह मुकाबला जोरदार रहेगा। मेरी जहरीली फुकार का इस पर कोई असर नहीं हुआ। इसका मतलब यह किसी विशेष दर्जे का नाग है। साय साय साय। फुस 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 फुस। धुप धुप। ये दिखा रहा है उस समय की एक्शन फाइट्स दो कौड़ी की होती थी, लेकिन आज में काफ़ी चेंजिंग आ गया है। उफ, काफ़ी खतरनाक बला थी। सचमुच इस मूर्ति को चुराना आसान काम नहीं है। लेकिन अब यह मूर्ति मेरे हाथों में है, अब यहाँ से चलना चाहिए। और फिर टी टी गश्त करते चौकीदार ने मंदिर के गुंबद पर प्रकाश दिखा तो ओ, ये कौन है मंदिर के गुंबद पर? बस्ती में शंख और तुरही बज उठे, जो शंख खतरे का संकेत था। To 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 to. ओ खतरा, मुझे इसी बस्ती से तुरंत निकल जाना है। वह भाग रहा है, पकड़ो, घेर लो, जाने ना पाए।
वो भाग रहा है, पकड़ो, घेर लो, जाने ना पाए। कबीले को खबर कर दो, चारों तरफ से घेरा डालो। सक सक तीर भालों की बौछार चल पड़ी। सू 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 सप सप सप। नागराज सबसे पावरफुल कैरेक्टर rajcomics का। तो एक ही बार सांप छोड़ करके उन उन जंगलिया को दे देनी खर्चा पानी। नहीं चारों तरफ से घेरा जा रहा है, मसालों मसाले ही मसाले। ठाक ठुशिंग साए। मुझे इन वृक्षों का सहारा लेकर इसके ऊपर पानी से गुजर जाना चाहिए। मुझे इन ऊंचे वृक्षों का सहारा लेकर इनके सिरों के ऊपर से गुजर जाना चाहिए। और नागराज उस ऊपर डाल पर नागरसी लटका के वहाँ से निकल जाता है। अरे कहाँ गया वो, देखो उस पहाड़ी पर है। कमबख्तों क्या पहाड़ी पर चढ़ रहे हैं। टेक टेकना इस इन बड़े पत्थरों को इन पर लुटका दूं। कहना उनके रणनीति में इसका आधा करके गरड़ गरड़ गरड़। अब जल्दी से अपने तेज लंबे छलांग का प्रयोग करके इस खाई को पार कर जाओ। इधर तीर भाला लेकर के शिकारी शायद मोहर का है, कहाँ का है। अब इन तीर भालों से कुछ नहीं होने वाला। और सुबह हो गई। वाह, बड़ा जो जोखिम भरा मिशन था यह। हमारे सामने बस्ती मेरे दोस्तों की कोई खतरा, मुझे कोई खतरा नहीं है। निगराज वही कोई वर्ल्ड की सभा में कोई वर्ड की वजह से प्रकाश से बेले में कबीले के सरदार तक पहुंच गया। मैं कमा हो गया। अब तुम लोग अपना काम शुरू कर दो, हमले की तैयारी करो।
तो यहाँ पर नागराज मूर्ति चोरी करने में सफल भी हो जाता है और बाहर भी ले आता है उसको। फिर यहाँ पर नागराज सांप छोड़ करके उन सभी को बेबस कर देता है और कैंप के लिए आगे तैयार होना पड़ता है। और इधर उस वो लेडीज़ इसके लिए तैयार होती है। यहाँ पर बाबा गोरखनाथ आते हैं।